हवा में गरजते ये भारतीय वायुसेना के फाइटर जेट्स की गर्जना से गूंजा पोखरण टेस्ट रेंज का आसमान। पिनाका रॉकेट लॉन्चर से निकल रहे रॉकेटों की धमक pakistan तक महसूस किए गए होंगे। रेतीले युद्ध के मैदान में तेज़ी से आगे बढ़ते स्पेशल फोर्सेस के साथ स्पेशल बंदोबस्त गाड़ियों की रफ्तार को देखकर दुश्मन भारत की तरफ़ बढ़ने से पहले सौ बार सोचेगा। जैसलमेर में सेना के तीनों अंग युद्धाभ्यास कर रहे हैं। खास बात इस युद्धाभ्यास की ये है कि इसमें इस्तेमाल साजो सामान पूरी तरह मेक इन india है। पोखरण फायरिंग रेंज में तीनों सेनाएँ थल, जल और वायु के सैनिकों की ओर से स्वदेशी हथियारों के साथ अपनी ताकत और युद्ध कौशल को परख रही हैं। जैसलमेर के पोखरण टेस्ट रेंज में आसमान से जहाँ फाइटर जेट्स ने सटीक निशानेबाजी कर अपने टारगेट्स को तबाह किया तो वहीं स्पेशल फोर्सेस ने कम समय में सीमा पर पहुंचकर एक्शन की टाइमिंग को लेकर तालमेल बैठाया है। तीनों सेनाओं की ओर से पहली बार स्वदेशी हथियारों के साथ युद्ध कौशल का प्रदर्शन करते हुए भारत में निर्मित विमानों का इस्तेमाल किया गया है। सेना की ओर से इस प्रदर्शन को भारत शक्ति नाम दिया गया है। युद्धाभ्यास में भाग लेने वाले प्रमुख साजो सामान और हथियार प्रणालियों में धनुष और Sarang gun system, logistics drone, robotic drone, हल्के हेलीकॉप्टर, मानव रहित एयर ड्रोन सिस्टमों की एक श्रृंखला को शामिल किया गया है। भारतीय सेना के अन्य वाहन उन्नत जमीनी युद्ध और हवाई निगरानी क्षमताओं का प्रदर्शन कर रहे हैं। नौसेना समुद्री ताकत और टेक्निकल स्किल्स को उजागर करते हुए नौसेना एंटी शिप मिसाइलों, इंडिपेंडेंट कार्गो ले जाने वाले हवाई वाहनों, एक्सपर्ट क्वालिटी के लायक एयर टारगेट को तबाह करने का भी प्रदर्शन कर रही है। अपनी मारक क्षमता का प्रदर्शन कर रहे हैं। रक्षा क्षेत्र में भारत की आत्मनिर्भरता से इस प्रदर्शन को देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ chief of defence staff general Anil Chauhan, सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे भी मौजूद रहे। इस युद्धाभ्यास में नौसेना के मार्कोस, वायुसेना के Garur और थल सेना की स्पेशल फोर्सेज स्पेशल ऑपरेशन के लिए बनाए गए दुश्मन के इलाके में घुसकर ऑपरेशन करने की exercise की। Exercise में airforce के आसमान से ड्रोन की रियल टाइम कनेक्टिविटी को भी टेस्ट किया गया। Exercise के दौरान इसके बाद लंबी दूरी के हथियारों और आर्टिलरी गन से लक्ष्यों पर सटीक निशाना लगाकर टारगेट्स को नष्ट किए की भी प्रैक्टिस की गई। भारत सरकार 7000 करोड़ का defence गलियारा देश के अलग अलग राज्यों में बना रही है, जिसमें आधुनिक हथियार बनाए जा रहे हैं। हाल ही में कानपुर में अडानी ग्रुप ने छोटे हथियारों का प्रोडक्शन शुरू किया है। भारत को पहले ही made in India defence product के कई ऑर्डर विदेशों से मिल चुके हैं।